गुड इवनिंग सभी स्टूडेंट्स, मैं जयती शर्मा स्वागत करती हूँ आप सभी का V M J N V classes में। तो जैसा कि आप जानते हैं कि कल की जो वीडियो थी उसमें हम आपके लिए कुछ अनुच्छेद लेकर आए थे, तो आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं वोकैब वाले पार्ट से कुछ विलोम शब्द। आपके मैंने पिछले भी कुछ विलोम शब्द के लिए दो तीन वीडियोस बनाई हैं, तो जिस भी कैंडिडेट ने अभी तक नहीं देखी है वो जाकर देख सकता है V N V J, V M J N V classes वाले चैनल पर, ठीक है। उसके अलावा आपको मैंने कल, आपको याद है कि कल की वीडियो में हम लोगों ने क्या किया था, प्रीवियस ईयर मतलब 2022 में जो भी क्वेश्चंस आए थे अनुच्छेद, मतलब जितने भी अनुच्छेद आए थे चार, चारों के बारे में अच्छे से पढ़ा था और उनके मतलब सभी जो क्वेश्चन थे उनके आंसर किए थे, मतलब उन सभी पैसेज को सॉल्व किया था। आज की वीडियो में मैं आपके लिए पैसेज की जगह लेके आई हूँ वोकैब वाला पार्ट, जिसमें आपके लिए कुछ विलोम शब्द होंगे, तो सभी कैंडिडेट्स को अच्छे से उन्हें याद करना है और अपनी एक कॉपी बनाई होगी आपने तो उसमें नोट कर लेना, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले वर्ड से जो आपकी स्क्रीन पे अब शो हो गया होगा। आ, सबसे पहला वर्ड है आहूत। तो आहूत वर्ड क्या होता है, देखो आहूत लिखते हैं ऐसे, आपकी स्क्रीन पे लिखा हुआ होगा। इसका जो विलोम शब्द है वो क्या होगा, अनाहूत। अब आपको पता है अनाहूत मतलब आहूत का मतलब क्या होता है? आप कहोगे मैम हमें तो पता ही नहीं है कि आहूत ये वर्ड होता भी क्या है। आप में से कुछ बच्चे तो ऐसे होंगे जिन्होंने ये वर्ड आज पहली बार सुना होगा। तो आहूत का मतलब होता है बुलाया गया। क्या मतलब होता है बच्चों? बुलाया गया, मतलब जिसको बुलाया गया हो या जिसको निमंत्रण दिया गया हो वो होता है आहूत। और वहीं अनाहूत बिल्कुल उसके जस्ट अपोजिट हो जाएगा। इसका मतलब हो जाएगा जिसको बुलाया ना गया हो, मतलब जिसको नहीं बुलाया गया होगा वो क्या हो जाएगा, अनाहूत। तो आपको इसका जो विलोम शब्द है वो अच्छे से पता लग गया होगा, ठीक है। तो इसका यही होता है। नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट वर्ड आपकी स्क्रीन पे शो हो गया होगा, पढ़ लो बच्चों क्या लिखा है उस पर, और उसका विलोम शब्द भी सामने लिखा होगा। तो नेक्स्ट वर्ड है हमारा आदर। आदर से मतलब समझते हो आप लोग, रिस्पेक्ट देना किसी को, किसी का सम्मान करना, ठीक है। तो वो होता है आदर करना। जैसे होता है ना, हम अपने से बड़ों का या अपने टीचर्स का, अपने घर में पेरेंट्स का क्या करते हैं, पैर छूकर उन्हें सम्मान देते हैं, हाथ जोड़कर नमस्ते करके क्या करते हैं, उनका आदर सत्कार करते हैं। तो आदर करने का मतलब होता है किसी को सम्मान देना या रिस्पेक्ट देना। वहीं आदर का जो अपोजिट हो जाएगा बच्चों, वो अनादर हो जाएगा। आदर को हम लोग सम्मान भी लिख सकते हैं।
और अनादर को हम लोग क्या लिख सकते हैं भाई? निरादर भी लिख सकते हैं। निरादर का भी सेम मीनिंग होता है, किसी को रिस्पेक्ट ना देना, किसी का सम्मान ना करना, वो क्या होता है? निरादर या अनादर करना, ठीक है ना? तो I hope आपको ये वाला वर्ड जो विलोम शब्द है वो भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलो नेक्स्ट विलोम शब्द देखिए क्या है, आपकी स्क्रीन पे आ गया होगा, इहलोक। इहलोक क्या होता है, मतलब इसका क्या होता है बताओ। किसी भी बच्चे को मीनिंग पता हो तो चैट बॉक्स में कमेंट करो जल्दी से, इहलोक का मतलब क्या होता है। देखो इहलोक का मतलब होता है इस लोक का। लोक से मतलब समझते हो ना, जैसे हम लोग क्या है पृथ्वी पर रह रहे हैं तो क्या है हम इस लोक के हैं। कुछ लोग या कुछ जीव जंतु पाताल लोक मतलब धरती से नीचे, ठीक है, तो वो लोग क्या होते हैं, वो पाताल लोक में रह रहे हैं, वो दूसरे लोक में रह रहे हैं। जो तो दूसरे लोक के लिए वर्ड यूज होता है वो होता है परलोक। यह लोक मतलब जहाँ हम रह रहे हो उस ल, उस लोक को कहते हैं यह लोक, मतलब हमारा लोक जहाँ हम रह रहे हैं। और परलोक दूसरों का लोक जहाँ दूसरे लोग रह रहे हो, जहाँ हम ना रहते हो, ठीक है। तो ये इहलोक और परलोक आपका इसका अपोजिट हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट जो शब्द है वो है आपका इच्छा। इच्छा का मतलब क्या होता है? इच्छा का मतलब होता है किसी चीज़ की कामना करना, किसी चीज़ की चाह करना। जैसे क्या होता है कि आप किसी दुकान पर गए और आपको क्या हुआ, कोई चीज़ रखी हुई है, कोई वहाँ पर एक खिलौना रखा हुआ है, अब आपको एक तेज से इच्छा हुई कि अरे ये खिलौना मेरे पास भी होना चाहिए, तो वो क्या हो गई, आपके अंदर की एक इच्छा हो गई, तो ये आपकी इच्छा हो गई, ठीक है। तो ये होता है इच्छा का मतलब किसी चीज़ की चाह करना, ठीक है। अब इसका अपोजिट क्या हो जाएगा, बिल्कुल इसके विपरीत हो जाएगा, जिसका मतलब हो गया अनिच्छा। अनिच्छा के लिए एक और होता है अरुचि। अरुचि मतलब इसका ही एक वर्ड होता है अरुचि, इसी का एक अर्थ होता है, मतलब इसमें इच्छा का एक अभाव रहता है। आप जैसे आपसे अब मम्मी ने कह दिया कि बेटा जाओ दो गिलास पानी लेके आओ, और आप क्या कर रहे हो, आप फ़ोन चला रहे हो या कुछ और काम कर रहे हो, अपना अपना खेल रहे हो आप, तो आपको क्या लगेगा, अरे कहाँ मम्मी ने काम बता दिया, मेरे ऐसा काम करने की कोई रुचि नहीं है, मतलब इसमें अरुचि दिखा दी आपने, अपनी अनिच्छा प्रकट कर दी कि भाई मुझे ये काम नहीं करना है, तो ये आपकी इच्छा नहीं हो रही है। अब वही मम्मी ने कह दिया हाँ बेटा आओ जल्दी से पिज़्ज़ा खा लो, तो क्या करो, हाँ मम्मी पिज़्ज़ा खाने की तो बहुत इच्छा हो रही थी तो आपने बुला लिया। <laughs> तो ये हो गया इच्छा और अनिच्छा में अंतर। तो ये इस तरह से एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। तो ये वर्ड भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट वर्ड, आ गया भाई स्क्रीन पे पढ़ लो क्या लिखा हुआ है। अगला वर्ड है इच्छुक, मतलब इच्छा से जुड़ा हुआ वर्ड है ये। इच्छा का मतलब हो गया था इच्छा करना, ठीक है। अब इच्छुक वो होता है, अब इच्छा किसकी हुई आप पिज्जा खाने की? आपकी। तो आप पिज्जा खाने के लिए क्या हो? इच्छुक हो। मतलब आप अब जो हो, जिस चीज़ के लिए इच्छा कर रहे हैं तो आप इच्छुक हो। मतलब जो इच्छा करता है वो क्या होता है? इच्छुक होता है। मतलब इसका क्या हो जाएगा? इच्छा करने वाला। इच्छुक का अपोजिट क्या होता है? अनुच्छुक। अनिच्छुक वर्ड का मतलब होता है जिसकी इच्छा, जो इच्छा ना करता हो। जैसे आपकी इच्छा हुई तो आप क्या हो गए? इच्छुक हो गए। और आपकी इच्छा नहीं हुई काम को करने की तो क्या हो गए आप? अनिच्छुक हो गए। हाँ, अनवर्ड लग जाता है वहां का मतलब होता है ना करना, किसी काम को ना करना, ठीक है ना। तो ये हो गया इसका जो मीनिंग हो जाएगा वो हो जाएगा इच्छा ना करने वाला, इच्छा ना करने वाला, ठीक है ना बच्चों। तो I hope ये वर्ड भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि इसका अपोजिट क्या होगा। देखो सभी लोग नोट करते हुए चलना, क्योंकि आप अगर नोट नहीं करोगे तो आप ऐसा तो है नहीं ऐसे याद नहीं रहेंगे आपको, बार बार रिवीजन से याद करोगे तो क्या होगा, याद रहेगा। आज मैंने आपको पढ़ा दिया, फिर क्या करोगे आप, कॉपी उठाई, पाँच मिनट में सारे वर्ड्स देख लिए, फिर उससे क्या रहेगा, आपके रिवीजन में रहेंगे सारे वर्ड्स, तो उनका रिवीजन करते हुए चलना है। ऐसा नहीं है कि मैम ने पढ़ा दिया एक बार बस अब तो ज़िंदगी भर याद रहेंगे, ऐसा कुछ नहीं होगा, ठीक है। आपको चीज़ों को रिवाइज करते हुए चलना है। अभी मैं आपसे अपने पिछले चालीस वर्डों के बारे में पूछूंगी ना विलोम शब्द के, आप में से कुछ ही लोग मेरे आंसर कर पाओगे। तो फिर आपने नोट डाउन किया होगा तो बिल्कुल आंसर करोगे, क्योंकि आपके पास उन चीज़ का रिवीजन होगा। तो वोकैब एक ऐसा पार्ट है जो रिवीजन मांगेगा आपसे, तो आपको उसका रिवीजन करते हुए चलना है, ठीक है। चलो नेक्स्ट वर्ड, उत्कृष्ट। अब ये उत्कृष्ट वर्ड क्या होता है? उत्कृष्ट का मीनिंग होता है श्रेष्ठ, बहुत अच्छा, श्रेष्ठ इसको बोल सकते हैं श्रेष्ठ। अब देखो मैं तुम्हें अर्थ भी बताते हुए चलती हूँ कि उस उत्कृष्ट को और क्या-क्या बोल सकते हैं। मतलब बहुत अच्छा, बहुत उत्तम, बहुत बढ़िया, ये भी बोल सकते हो उत्कृष्ट को। उत्कृष्ट का अपोजिट वहीं इसके हो जाएगा निकृष्ट। अब निकृष्ट का मीनिंग क्या हो जाएगा? <clears throat> नीच, मतलब बहुत बेकार, बिल्कुल लो क्वालिटी का, सबसे गिरा हुआ, ये हो जाता है निकृष्ट और सबसे अच्छा हो जाएगा उत्कृष्ट के लिए। जैसे आपको क्या हुआ, आपने कहा मुझे उत्कृष्ट किस्म का पनीर चाहिए, तो क्या है वो एक बहुत अच्छी क्वालिटी का पनीर है। अगर दुकानदार ने आपसे कहा मेरे पास उत्कृष्ट पनीर है, तो क्या कहोगे आप? उत्कृष्ट मतलब क्या हो गया, सबसे अच्छी चीज़ है। और अगर कहे क्या है बहुत निकृष्ट प्रकार की चीज़ है, तो क्या हो जाएगा ये बहुत नीच, मतलब बहुत लो कैटेगरी की, मतलब निम्न प्रकार की, नीच प्रकार की है। ठीक है, तो यहाँ भी आपको ये मतलब अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वर्ड आपकी स्क्रीन पे आ गया होगा, पढ़ लो भाई क्या लिखा है। नेक्स्ट वर्ड हो जाएगा उच्च। अब उच्च वर्ड से मतलब समझते हो, उच्च का मतलब होता है ऊंचा, मतलब बहुत उच्च कुल का है, उच्च खानदान का है, भाई ऐसा होता है नहीं होता है, तो ऊंचा हो गया। जैसे आपके फ्रेंड सर्कल में किसी के पास, आपके दोस्तों में किसी के पास बहुत अच्छे कपड़े हैं, बहुत अच्छी घड़ी है, बहुत सारे अच्छी चीज़ें हैं, आप कहोगे अरे बहुत ऊंचे लोग हो भाई, हमसे बात क्यों करोगे, बहुत ही उच्च प्रकार की चीज़ें हैं तुम्हारे पास। तो आपको कैसा लगता है अपने आप में यार कि ये बहुत ऊंची कैटेगरी का है, मतलब मेरे बात करने, मैं इससे बात क्यों करूं। तो इसका जो सीधा मीनिंग हो जाएगा, इसका जो विपरीत हो जाएगा वो हो जाएगा निम्न। अब आपके एक फ्रेंड सर्कल में एक ऐसा भी दोस्त है जो बहुत गंदा रहता है, ना नहा धो के आता है, ना आपसे, मतलब वो पढ़ने में भी बेकार है, तो वो क्या हो गया, बहुत निम्न कैटेगरी का हो गया, मतलब ना पढ़ने में ही अच्छा है और ना ही स्कूल में सही से किसी से बात करता है, तो वो किस तरह का हो गया, वो निम्न प्रकार का हो गया, मतलब नीचा। ठीक है, तो ये एक तरह से एक दूसरे के अपोजिट रहते हैं, तो ऊंचा का अपोजिट नीचा और उच्च का निम्न हो जाएगा। चलो ये भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वर्ड, नेक्स्ट वर्ड है आपका उत्कर्ष। क्या होता है उत्कर्ष का मतलब? उत्कर्ष का मतलब होता है ऊंचाइयां पाना। जैसे आपने क्या किया, पहले सेवन्थ स्टैंडर्ड में पढ़ रहे थे या आप अभी फिफ्थ स्टैंडर्ड में पढ़ रहे थे, अब क्या हो गया, आप सिक्स स्टैंडर्ड में आ गए, मतलब लगातार बढ़ते हुए चले जा रहे हैं। आप अगर कहीं फेल हो जाएंगे तो वहीं पे ये इसका अपोजिट बन जाएगा। उत्कर्ष का मतलब होता है बढ़ते चले जाना, बढ़ते चले जाना मतलब प्रगति करना बिना रुके। ठीक है, अब वहीं आप फेल हो गए तो क्या हो जाएगा उत्कर्ष का मतलब अपकर्ष, मतलब एक जगह आपके अंदर क्या हो गई, गिरावट हो गई। आप सिक्स क्लास में तो पास हो गए, लेकिन सेवन्थ में क्या हो गया, आप फेल हो गए, तो वहीं से क्या हो गया, आप अपकर्ष करना शुरू हो गए, मतलब आपकी अवनति शुरू हो गई। इसका मीनिंग होता है अवनति, मतलब नीचे आना।
अवनति होना मतलब बढ़ते तो चले जा रहे थे अब तक, क्योंकि फिफ्थ क्रॉस किया, फिर सिक्स क्रॉस किया, अब सेवन्थ में क्या हुआ, फेल हो गए, मतलब अब वहीं से क्या हो गए, आपका जो रिजल्ट है वो डाउन हो गया, आप एक क्लास पीछे हो गए, मतलब पीछे हो जाना। तो ये हो जाता है अपकर्ष का मीनिंग, ठीक है। प्रगति आपकी जो हो रही थी उसको रुक जाना, मतलब आप आगे बढ़ रहे थे, अब उसमें क्या लग गया, ब्रेक लग गया, अब आपको फिर से सेवन्थ क्लास पढ़नी पड़ेगी, यही मीनिंग होता है इसका अपकर्ष का, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड उद्दंड। अब उद्दंड क्या होता है, तुम देखा होगा तुम्हारी क्लास में कुछ बच्चे होते हैं बहुत नालायक टाइप के होते हैं, जैसे क्या हुआ, सर पढ़ा रहे हैं या मैम पढ़ा रही है तो क्या करते हैं, आपस में बतियाना शुरू कर दिया, या फिर क्या कर दिया कि भाई उसके चौक फेंक के मारी, उसके चौक फेंक के मारी, उसको काम नहीं करने दिया, मतलब इस तरह की अभद्रता या इस तरह की गलतियां करते रहते हैं। तो ऐसे लोग उद्दंड की श्रेणी में आते हैं, नालायक बच्चे होते हैं ना वो, वो उद्दंड होते हैं। अब जैसे टीचर ने एक बार डांट भी दिया, उसके बाद भी फिर वही बदतमीजी करते हैं वो लोग, तो ये उद्दंडता होती है। मतलब कोई भी काम अगर आप गलती कर रहे हो और उसे बार-बार कर रहे हो, कोई आपको समझा रहा है, उसके बाद भी आप वही काम कर रहे हो, तो ये आपकी उद्दंडता कहलाएगी, ठीक है। उद्दंडता का सीधा मीनिंग होता है अक्खड़ या बदतमीज। मतलब आपको टीचर है, आपके घर में कोई समझा रहा है, आप वही गलती बार-बार कर रहे हो, तो आप क्या हो गए, बहुत उद्दंड बालक हो, ठीक है। और उद्दंड का अपोजिट जो हो जाएगा वो हो जाएगा विनीत। विनीत का मतलब होता है बहुत शांत, सीधा। जैसे कुछ टॉपर बच्चे जो होते हैं क्लास के, वो बहुत शांत होते हैं। वो उद्दंड जो बच्चे होते हैं उनके बिल्कुल अपोजिट होते हैं, उन्हें किसी से मतलब नहीं होता, वो अपने दोस्तों से बातें करेंगे, लेकिन कब, फ्री टाइम में, जब टीचर पढ़ा रहे होंगे तो सिर्फ अपनी पढ़ाई पे फोकस करते हैं। ऐसे बच्चे बहुत शांत स्वभाव के होते हैं, किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करते हैं। तो ये क्या हो गया, ये विनीत स्वभाव हो जाएगा इनका या शांत स्वभाव हो जाएगा। और उद्दंड के बारे में तो मैंने आपको बता ही दिया है। तो उद्दंड का अपोजिट क्या हो जाएगा, विनीत या शांत। तो दोनों में से कोई भी वर्ड आएगा आपके एग्जाम में तो आप उसे टिक कर सकते हो। तो ये भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वर्ड स्क्रीन पे आ गया, उसको पढ़ लो क्या लिखा है। उपकार। उपकार का मतलब क्या होता है, किसी की भलाई करना, भलाई करना या फिर क्या करना, किसी पे एहसान कर देना, एहसान करना। अब मुझे एक बात बताओ, आपकी क्लास में आपका एक दोस्त है या दोस्त नहीं है, चलो छोड़ो, कोई भी बच्चा है, पढ़ रहा है वो। अब क्या हुआ, एक दिन वो अपने पेन भूल गया। अब उसको सर ने कहा कि भाई नोट करो। अब उसके पास पेन नहीं है तो आपसे पेन मांग रहा है। आपने उसको पेन देकर क्या कर दिया, एक भला काम कर दिया कि भाई तू भी लिख ले, मेरे पास दो पेन है, मैं दूसरे पेन से लिख लूँगा और तू दूसरे पेन से लिख लेना। आपने उसके साथ क्या कर दी, एक भलाई कर दी, अच्छा काम कर दिया भाई, ठीक है, उसके ऊपर एक एहसान कर दिया। अब वो माने या ना माने, अब इसका अपोजिट क्या हो जाएगा, उसके बदले अपकार, या उपकार का अपोजिट होता है भलाई की जगह क्या करना, बुराई करना। अब बुराई करना मतलब आपने तो उस पर एहसान कर दिया, आपने उसके साथ भलाई कर दी। अब नेक्स्ट डे हुआ, आप अपनी कोई भी चीज़ भूल गए, मान लो आपके पास पेंसिल नहीं है, आपने कहा भाई तेरे पास पेंसिल है, मुझे पेंसिल दे दे, तो उसने क्या कर दिया, साफ साफ मना कर दिया, मतलब आपके साथ एकदम से बुरे से बर्ताव कर दिया और कह दिया मेरे पास ऐसी कोई चीज़ नहीं है, जबकि आपको पता है उसके पास है। तो ये हो जाएगा एक तरह से अपकार करना, मतलब आपने तो उसके साथ अच्छा किया लेकिन उसने आपके साथ कैसा कर दिया, बुरा बर्ताव कर दिया, ये हो जाएगा अपकार का मीनिंग, ठीक है। तो अपकार को और हम क्या क्या लिखते हैं, किसी का अहित करना। अब वो आपका अहित ही तो कर रहा है, ठीक है। तो ये कुछ मीनिंग्स होते हैं, मैं आपको साथ साथ मीनिंग भी पढ़ाते हुए चल रही हूँ, कॉपी में नोट कर लेना, ठीक है, अच्छे से, जैसे मैंने लिखाए हैं। तो ये भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। उपकार का मतलब उपकार का जो विलोम शब्द होता है वो क्या होता है, अपकार। नेक्स्ट वर्ड उपजाऊ। अब उपजाऊ क्या होता है, आपने सुना होगा आपके यहाँ, आपके परिवार में, आपके आसपास में क्या होते हैं, खेत वगैरह होते हैं, या आपके घर में ही कोई ना कोई खेती करता होता है आस पड़ोस में। तो वो लोग क्या करते हैं, किस कहाँ पर खेती करते हैं भाई, खेतों में या ज़मीनों पर। तो वो ज़मीनें जहाँ खेती होती है, हरी भरी फसल पाई जाती है जहाँ, वो उपजाऊ कहलाती हैं ज़मीनें, ठीक है ना। तो हमारे यहाँ जैसे अपने यहाँ यूपी में, मतलब अपने उत्तर प्रदेश में जहाँ भी हम लोग रहते हैं, तो वहाँ पे उपजाऊ ज़मीन है, मतलब कृषि के लिए, कृषि का मतलब समझ रहे हैं ना सभी बच्चे, खेती, मतलब खेती के लिए बहुत अच्छी ज़मीन, तो ये होती है उपजाऊ। और उपजाऊ का अपोजिट होता है अनुपजाऊ, मतलब मैंने बताया था ना, जहाँ अन वर्ड लग जाता है वहाँ क्या होता है, ना का यूज होता है, मतलब वह उपजाऊ नहीं है। क्योंकि क्यों उपजाऊ नहीं है, वहां पर खेती नहीं हो सकती है। और इसका एक और विलोम शब्द बनता है, वो होता है बंजर।
बंजर से तो समझ में आ गया होगा, क्या राजस्थान में खेती होती है जहाँ रेगिस्तान वगैरह पाए जाते हैं? वो बंजर जमीनें कहलाती है क्योंकि वहाँ खेती हो ही नहीं सकती है। ठीक है, तो ये उपजाऊ का मतलब जहाँ खेती होती है, जहाँ हरे भरी घास होती है, हरी भरी फसलें होती है, तो वो उपजाऊ जमीन होती है। जहाँ खेती नहीं हो सकती है, जो खेती के लायक जमीन नहीं है, वो अनुपजाऊ या बंजर जमीन कहलाती है। ठीक है, तो आप भी इसका मीनिंग भी अच्छे से समझ गए होंगे। तो ये विलोम शब्द भी मिटा देती हूँ मैं, नेक्स्ट देख लो, आपकी स्क्रीन पे आ गया होगा, उसको पढ़ लो अच्छे से क्या लिखा हुआ है। नेक्स्ट वर्ड <clears throat> उपयोगी। उपयोगी का मतलब क्या होता है, अब तो समझ गए होंगे। गाय का दूध हमारे लिए कैसा है, बहुत उपयोगी है, मतलब बहुत काम का है। तो मतलब काम का होना, कोई भी चीज़ बहुत काम की होती है। तो उपयोगी का सीधा विलोम शब्द हो जाएगा अनुपयोगी। अनुपयोगी का मतलब तो समझ ही गए होंगे कि उपयोगी ना होना, मतलब ना वर्ड लग जाएगा। तो कोई भी चीज़, अब जैसे अनुपयोगी क्या है, क्या अभी मोबाइल में पबजी खेलना हमारे लिए उपयोगी है या अनुपयोगी है? अनुपयोगी है, क्योंकि उसका जीवन में हमारे कोई उपयोग नहीं है, ना ही वो हमारे एग्जाम्स में आएगा। ठीक है, ना ही बड़े होके तुमसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि भाई पबजी क्यों खेला जाता है, कहाँ खेला जाता है, किसने बनाया, तो ये इसका कोई भी लॉजिक नहीं है। और गाय का दूध कैसा होता है शरीर के लिए? पौष्टिक होता है, वो आपके लिए बेनिफिट करता है, आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाता है, आपकी जो शक्ति होती है उसमें बढ़ोतरी करता है। ठीक है ना, तो ये उपयोगी और अनुपयोगी में अंतर हो गया। ठीक है, समझ गए होगे अच्छे से। नेक्स्ट वर्ड देख लो क्या लिखा हुआ है स्क्रीन पे, पढ़ लो। और उसका मुझे एक एक्स्ट्रा विलोम शब्द बताया करो, अगर साथ में शो हो रहा है विलोम शब्द तो उसका एक एक्स्ट्रा वर्ड भी बताया करो अगर आपको पता है तो। ठीक है, और वरना उसका मीनिंग बताया करो क्या होता है। अब उपयुक्त, उपयुक्त का मतलब होता है ठीक होना, बिल्कुल ठीक होना, ठीक होना। अब मान लो आप पढ़ने में वीक हो, ठीक है, अब आपके मम्मी पापा ने क्या कहा, इसके लिए कोचिंग उपयुक्त रहेगी क्योंकि ये पढ़ने में कैसा है, कमज़ोर है, तो इसके लिए कोचिंग एक अच्छा विकल्प है, ठीक विकल्प है और एक उपयुक्त विकल्प है। ठीक है, मतलब एक अच्छी चीज़ है, अगर ये कोचिंग पढ़ेगा उपयुक्त रहेगा। तो ये इस तरह से उपयुक्त का मीनिंग, मतलब उपयुक्त का यूज़ होता है वाक्यों में। और वहीं उपयुक्त के लिए यूज़ होता है अनुपयुक्त। अनुपयुक्त मतलब ये कोई आवश्यक नहीं है, उपयुक्त का मतलब आवश्यक भी हो जाता है।
ठीक है, अनुपयुक्त का मतलब होता है ठीक ना होना या आवश्यक ना होना। मैंने कल बताया था ना आपको, पैसेज में आया था एक आवश्यक के लिए वर्ड आया था, जरूरी ना होना। तो ऐसा नहीं है एक वर्ड का एक ही मीनिंग होता है, कई सारे मीनिंग होते हैं और वो आपसे पूछ लेगा एग्जामिनर। ठीक है, तो उपयुक्त का मतलब उपयुक्त का जो विलोम शब्द होता है वो होता है अनुपयुक्त या फिर ठीक ना होना या आवश्यक ना होना या फिर अनावश्यक। ठीक है, तो अच्छी तरह से आपको समझ में आ गया होगा ये भी। नेक्स्ट वर्ड, नेक्स्ट वर्ड है उपस्थित। अब उपस्थित का मतलब क्या होता है बताओ मुझे जरा, पता ही नहीं होगा ज़्यादातर बच्चों को। उपस्थित का मतलब होता है आप में से जो भी स्टूडेंट इस टाइम मेरी क्लास अटेंड कर रहे हैं वो क्या है यहाँ पर उपस्थित है, मतलब मेरे साथ जुड़े हुए हैं, यहाँ पर हैं अवेलेबल। वो क्या कर रहे हैं, क्लास ही देख रहे हैं, वो कहीं और नहीं है। या जैसे आपके स्कूल में क्लासेस लगती है ना, तो आप क्या करते हो, बाकायदा क्लासेस को लेने जाते हो स्कूल में, आपकी अटेंडेंस लगती है ना, उपस्थिति बोलते हैं उसे, कि आप स्कूल में आ चुके हो, और अगर नहीं आए हो तो आप आप कैसे हो, आप अनुपस्थित माने जाओगे। ठीक है, कुछ बच्चे होते हैं कि स्कूल की जगह कहाँ चले गए, घूमने निकल गए दोस्तों के साथ, अब वहाँ घर पे मम्मी पापा परेशान होना कि भाई हमारा बच्चा तो स्कूल गया है, वो स्कूल में बैठा हुआ होगा। तो आपकी जो उपस्थिति होती है वो चेक की जाती है रजिस्टर में कि कौन बच्चा आया कौन नहीं आया। तो अगर आप अनुपस्थित हो गए तो मतलब आपकी उपस्थिति वहाँ नहीं है, आप स्कूल गए ही नहीं हो। ठीक है, उपस्थित का मतलब होता है क्या होता है, प्रस्तुत होना, हाजिर होना। प्रस्तुत तो एक बिल्कुल इससे जुड़ा हुआ वर्ड है, अगर प्रस्तुत भी आ जाएगा तो भी सेम ही वर्ड माना जाएगा। हाजिर, ये उर्दू में यूज होता है, हाजिरी बोलते हैं ना, हाजिरी लग गई नहीं लग गई, तो ये होता है हाजिरी। तो इस तरह से इसका मीनिंग रहता है। अनु अनुपस्थित का मतलब होता है प्रस्तुत ना होना या फिर गैर हाजिर होना। गैर हाजिर मतलब आप हाजिर नहीं हो। ठीक है ना। I hope ये वाले वर्ड्स भी आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं, लिखते रहना साथ साथ। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड आ गया होगा स्क्रीन पे। नेक्स्ट वर्ड है एकता।
अब एकता का क्या मतलब है? आपने कहानी सुनी होगी, बहुत फेमस कहानी है, हमने भी सुनी थी अपने बचपन में। क्या था कि एक जो बीमार पिता होते हैं वो अपने बच्चों को मतलब उनके एज हो चुकी होती है, अब वो अपने बच्चों को बुलाते हैं ये चेक करने के लिए कि मेरे बच्चे एकता में हैं या नहीं है, मतलब वो एक साथ रह सकते हैं या नहीं। तो वो चेक करने के लिए क्या करते हैं, उन्हें लकड़ी देते हैं, मतलब वो अलग-अलग रहते होते हैं भाई, उन्हें पता होता है कि ये दो, ये चारों लड़ेंगे ही आपस में हमेशा, इनकी कभी नहीं बनेगी। तो वो उनको सुधारने के लिए एक ट्रिक आजमाते हैं। क्या ट्रिक करते हैं, वो अपने सभी बच्चों को बुलाते हैं और उन्हें एक एक लकड़ी देते हैं, कहते हैं लो अब इसको, तो बोलते पिताजी क्या करना है इसका, बोले इसको तोड़ो। तो सभी जल्दी जल्दी उस लकड़ी को तोड़ देते हैं। अब क्या होता है, अब वो एक बंडल लाते हैं, मतलब वो चार लकड़ियाँ जो उन्होंने दी थी उन चार लकड़ियों का एक बंडल लाते हैं। तो वो क्या करते हैं, बोलते हैं इसे पकड़ो, फिर पहले को देते हैं, बोले तोड़ो इसे, दूसरे को दिया तोड़ो, नहीं तोड़ पाता उन चारों में से उस लकड़ी को कोई नहीं तोड़ पाता है, क्योंकि वो लकड़ियाँ एक साथ होती हैं, एक साथ बंधी हुई होती है। इसी को बोलते हैं बच्चों एकता। और उस कहानी से सीख भी मिलती है हमें कि एकता में बहुत शक्ति होती है। तो एकता का मतलब होता है जुड़े रहना, ठीक है। और एकता की जगह यूज होता है Opposite Words अनेकता। अनेकता का मतलब होता है अलग-अलग हो जाना, अलग-अलग हो जाना। और एकता का मतलब जुड़े रहना या साथ रहना, साथ रहना भी यूज होता है इसका, ठीक है। तो ये होते हैं इसके मीनिंग, और ये अनेकता जो होता है वो इसका अपोजिट होता है। तो ये भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट वर्ड आ गया होगा स्क्रीन पे, पढ़ लो भाई। अब अगला वर्ड है ऐच्छिक। इच्छा पढ़ा था अभी। ऐच्छिक का मतलब होता है कोई भी काम ऐसा, मतलब कोई ऐसा काम जो आपकी मर्जी से किया गया हो, आपकी इच्छा से किया गया हो, ठीक है, वो ऐच्छिक कहलाता है, मतलब इच्छा से किया गया। तभी तो देखो इच्छा वर्ड का यूज हो रहा है यहाँ, इच्छा, इच्छा से किया गया या फिर मर्जी से। हमारी इच्छा के द्वारा जो काम होता है वो होता है ऐच्छिक। आप आगे जाके अपने क्लासरूम में पढ़ोगे भी कि ऐच्छिक और अनैच्छिक पेशियाँ होती हैं, साइंस में है ये चैप्टर, तो आप वहाँ पे भी पढ़ोगे कि जो इच्छा से काम करती है वो ऐच्छिक होती है, और जो बिना इच्छा के काम करती है, मतलब अपने आप काम नहीं करती है, वो होती है अनैच्छिक, उनसे करवाया जाता है। इच्छा का मतलब हो गया वही मैंने बताया ना, आपको पिज़्ज़ा खाने का मन था तो आपने खा लिया जल्दी से, तो आपकी इच्छा हुई, आपने ऐच्छिक हो गए आप उसके प्रति। लेकिन वहीं मम्मी ने कहा आप क्या खाना है तुम्हें, अब तुम्हें खाना है दाल रोटी, तो अब दाल रोटी खाने का तो मन ही नहीं है तो वो क्या होगी? अनैच्छिक हो गया, उसकी इच्छा ही नहीं है तुम्हें, ठीक है? तो ये अनैच्छिक हो जाएगा, जिसकी इच्छा ना हो। अनवर्ड लगे तो वैसे भी तो ये अनैच्छिक होता है, ठीक है? देखो मैं तुम्हें बिल्कुल एग्जाम्पल घर से जुड़े हुए दे रही हूँ, जिससे कि तुम्हें अच्छे से याद करने में आसानी हो, तो एक बार पढ़ लेना, यही चीज़ें दिमाग में चलती रहेंगी फिर। दूसरा नेक्स्ट वर्ड ऐहिक। ऐहिक का मतलब क्या होता है भैया? ऐहिक का मतलब होता है इस लोक का। अभी मैंने बताया था ना, वही सेम वर्ड होता है वो, बस इहलोक का मतलब होता है यहाँ का लोक, और जो वहाँ के लोग होते हैं उनको बोलते हैं ऐहिक। मतलब अब यहाँ हम रह रहे हैं तो हम ऐहिक हैं, इस लोक के हैं, ठीक है। हम पृथ्वी पे रह रहे हैं तो हम इस लोक के हैं, या हम जिस भी ज़िले में रह रहे हैं तो हम अपने ज़िले के हैं, अपने उस लोक के हैं, उस पर्टिकुलर जगह के हैं। अब वहीं आपके ज़िले से बाहर के लोग मिलेंगे तो अब वो क्या हो जाएंगे? पारलौकिक, मतलब अब वो दूसरी जगह के हैं, तो उनके लिए वर्ड यूज होता है पारलौकिक, ठीक है। हम लोग घरों में रहते हैं, ठीक है, या हम लोग ज़मीन से ऊपर रहते हैं तो हम लोग क्या है, इस लोक के हैं, और जो ज़मीन के नीचे रहते हैं, पाताल लोक में रहते हैं, वो कहते हैं दूसरे लोक के, ठीक है। तो ऐहिक का मतलब होता है इस लोक का, मतलब जो इस लोक में रह रहे हैं, और पारलौकिक का मतलब होता है दूसरे लोक का, ठीक है। ये सही मीनिंग होगा इसका, तो ये वाला भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वर्ड आ गया होगा स्क्रीन पे, पढ़ लो। एकत्र। एकत्र का मतलब वही होता है जो एकता का होता है, लगभग सेम होता है, मतलब इकट्ठा करना। जैसे लकड़ियाँ क्या कर ली आपने, इकट्ठी करके और बांध दी, तो ये हो गया एकत्र करना, इकट्ठा करना। अब वहीं आपने विकीर्ण, विकीर्ण शब्द आ जाए अगर ऑप्शन में तो विकीर्ण भी लगाओगे। विकीर्ण का मतलब होता है फैलाना। जैसे कोई बंधी हुई लकड़ियां हैं आपस में और आपने उन्हें खोल दिया, अलग अलग कर दी, एक एक लकड़ी अलग कर दी, तो ये हो गई फैला दिया, नहीं फैला दिया उन्हें, तो इस तरह से हो जाएगा फैलना या फैलाना। तो ये विकीर्ण का मतलब होता है, ठीक है। तो इसका अपोजिट क्या हो जाएगा, एकत्र का विकीर्ण। चलो नेक्स्ट वर्ड आ गया होगा स्क्रीन पे, पढ़ लो भाई। क्रोध।
क्रोध का मतलब तो समझ गए होगे। जब शैतानी कर करके मम्मी को गुस्सा दिलाते हो तो वो क्या होता है, वो क्रोध में आ जाती है और तुम्हारे दो चार लगा देती हैं। तो ये क्रोध होता है किसी काम में, मतलब गुस्सा आ जाना बहुत तेज है, या गुस्सा हो जाना। अब क्रोध की जगह क्या है, शांत हो जाना एकदम। जैसे पापा ने समझा दिया मम्मी को, भाई मत मारो बच्चे को, बच्चा ही तो है, तो क्या हो गई, अब वो शांत हो गई, उन्होंने उस चैप्टर को वहीं छोड़ दिया, तो ये हो गया शांत। इसका अपोजिट हो जाता है, ठीक है। शांत का मतलब सौम्य, एकदम सीधे हो जाना, कहना चलो छोड़ो, इस बार की गलती माफ होगी, अगली बार पिटाई लगेगी अब। तो ये इस तरह से मीनिंग होते हैं दोनों के। क्रोध का अपोजिट होता है शांत या सौम्य, ठीक है। तो ये भी समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वर्ड देखो क्या आ रहा है, पढ़ लो उसे। आज तुम लोग बहुत बातें बहुत करते हो तुम लोग, क्यों? चैट बॉक्स में तुम्हारी अपनी चलती हैं बातें। क्या कर लिया, कौन कौन खेल रहा है, पबजी कौन खेल रहा है, पबजी कौन नहीं खेल रहा है, गेम कौन कौन है, किसके पास गेम है। बहुत बढ़िया बेटा, <laughs> यही एग्जाम में आएंगे तुम्हारे नवोदय के लग रहा है। पढ़ लो चुपचाप और आंसर दिया करो मेरे क्वेश्चंस के। नेक्स्ट वर्ड बताओ, कनिष्ठ लिखा हुआ है। कनिष्ठ का मतलब क्या होता है भाई? कनिष्ठ का मतलब होता है छोटा। अब वो किसी भी चीज़ में छोटा होगा, चाहे आपके घर में छोटा हो या पद में। पद का मतलब होता है नौकरी बच्चों। जब तुम बड़े हो जाओगे तो तुम देखोगे डीएम होते हैं, एसडीएम होते हैं, तो ये पद के अकॉर्डिंग होते हैं, उनकी नौकरी होती है, वो उसके अकॉर्डिंग कनिष्ठ और वरिष्ठ होते हैं। भाई कनिष्ठ का जो अपोजिट होता है वो वरिष्ठ होता है। पूरा तो लिखा ही नहीं मैंने। घर, पद या नौकरी में बड़ा होना वो होता है कनिष्ठ, ठीक है। और सॉरी छोटा होना तुम्हारे चक्कर में गलत हो गया। अब वहीं बिल्कुल ठीक अपोजिट हो जाएगा, अगर बड़ा होगा तो वरिष्ठ होगा। मतलब घर, पद या नौकरी में कैसा हो, वो बड़ा हो तो वो क्या हो जाएंगे, वरिष्ठ हो जाएंगे। या उम्र में ही क्यों ना बड़े हो, जैसे उम्र में हमसे बड़े भाई होते हैं तो हम उनको वरिष्ठ बोलेंगे, और हम अगर छोटे हैं तो हम कनिष्ठ है, या फिर ज्येष्ठ बोलते हैं वरिष्ठ की जगह। ज्येष्ठ का मतलब समझते हो, रामायण महाभारत में पढ़ा होगा, ज्येष्ठ भ्राता बोलते थे पहले के लोग। ज्येष्ठ भ्राता का मतलब होता है बड़े भाई, ठीक है। तो ये होता है ज्येष्ठ का मतलब बड़ा या वरिष्ठ का मतलब बड़ा, और कनिष्ठ का मतलब छोटा। सही है ना, ये भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलो नेक्स्ट वर्ड देख लो, कुटिल।
अब कुटिल मतलब क्या होता है? कुटिल का मीनिंग होता है कठिन होना, कोई काम बहुत टफ हो जाना, हमसे होगा ही नहीं। मैं तुम्हें क्वेश्चन दे दिया सर ने प्लस माइनस वाला तो तो कर लिया, अब जहाँ लगी ब्रैकेट फिर बार भी लगा दिया, फिर उस पर पाँच तीन चार ब्रैकेट दे दी और उसके बाद कहा भाई सॉल्व करो। अब वो कैसा हो गया, कठिन क्वेश्चन हो गया। तो कठिन का अपोजिट हो जाता है सरल और कुटिल का अपोजिट भी क्या हो जाता है, सरल हो जाता है। ठीक है, मतलब सामान्य, इसको तुम सामान्य भी बोल सकते हो। अगर कुटिल का अपोजिट लिखने को आ जाए, सरल नहीं दिया हो और सामान्य दिया हो तो क्या करोगे, दोनों ही मतलब एक ऑप्शन दिया हो तो टिक कर देना उसे, दोनों ठीक माने जाएंगे। सही है ना। तो ये भी आपका हो गया एक और Opposite Words. नेक्स्ट, कठोर। कठोर का क्या मतलब होता है भाई? कठोर का मतलब होता है पत्थर, सीधी तरह से समझ लो, बहुत ज़्यादा टाइट होना। तो पत्थर क्या होता है, पत्थर को ज़मीन पर चार पांच बार भी मारोगे ना तब भी क्या होगा, टूटेगा नहीं सही से। तो वो होता है कठोर का मतलब होता है बहुत ही टफ होना या टाइट होना। अब मैं यहाँ टाइट क्या लिखूँ आपको, मैंने समझा दे रही हूँ। और वहीं इसका अपोजिट हो जाता है कोमल। अब वहीं आपको एक रबड़ दे दी जाए या कोई तार दे दिया जाए रबड़ का, तो उसे क्या कर दोगे, तोड़ दोगे, मरोड़ दोगे, कुछ भी कर दोगे। कठोर को क्या पत्थर को मोड़ दोगे? कभी भी नहीं मोड़ पाओगे ना। तो ये होता है कठोर और कोमल में अंतर। सही है ना, समझ में आ गया होगा अच्छे से। नेक्स्ट वर्ड देखो, कटु। अब कटु का मतलब क्या होता है मैम? कटु का मतलब होता है कड़वा होना, बिल्कुल नीम होना, करेला होना। अरे यार क्या लिख दिया, कड़वा होना। और कटु का बिल्कुल Opposite Words हो जाता है मधुर, मतलब मीठा होना। जैसे नीम और मोतीचूर का लड्डू, ये दोनों एक दूसरे के क्या है, अपोजिट है, क्योंकि एक कड़वा है और एक मीठा है, तो इस तरह से एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। कटु की जगह अगर मीठा भी दे दिया जाए, मतलब कटु के विलोम में अगर मीठा भी दे दिया जाए ना अपोजिट में, तो आप सही मानोगे उसे। सही है। नेक्स्ट वर्ड पढ़ लो, और ये लास्ट वर्ड है क्रिया। अब क्रिया का नाम से ही समझ रहे हो, क्रिया पढ़ी होगी तुमने, डेफिनेशन पढ़ी होगी। किसी काम को करना या किसी काम का करना या होना क्या कहलाता है, क्रिया कहलाता है। सही है। तो इसका मतलब हो जाता है किसी काम को करना, ये होती है क्रिया। आपने किसी को पेन दिया तो वो क्या हो गई, एक क्रिया हो गई, आपने एक काम कर दिया, या आपने किसी का होमवर्क कर दिया, आपने किसी का काम कर दिया, ठीक है, तो वो होगी क्रिया हो गई। या आप, तो अब इसका अपोजिट क्या होगा, इसका अपोजिट होगा प्रतिक्रिया। आपने एक बॉल दीवार पे मारी, वो तो क्रिया हो गई उसकी, आपने अपना काम कर दिया बॉल दीवार पे मार के। अब दीवार से जो वापस आई है वो प्रतिक्रिया है, वो तो आपने नहीं की ना, वो तो आपकी क्रिया के अपोजिट में आई है, आपने थोड़ी किया है उसको, तो ये हो जाती है प्रतिक्रिया, मतलब आपके काम के अपोजिट में, आपने चाहा भी ना हो फिर भी वो वापस आ गई, तो क्या हो गई है, प्रतिक्रिया हो गई, ठीक है। आपको ये वाला वर्ड भी अच्छे से समझ आ गया होगा। तो इस तरह से आज हमने कितने विलोम शब्द पढ़ लिए, गिन रहा था कोई बच्चा? गिन ही नहीं रहोगे, <laughs> पढ़ने में इतना मजा आ रहा था क्यों। तो आज हमने टोटल आपके 25 Words पढ़े हैं, मतलब 25 विलोम शब्द आज हमने पढ़े हैं, और सारे ही आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट थे। तो सबको अच्छे से पढ़ लेना, जिसने कॉपी पे नोट ना किया हो दो चार बार वीडियो और देख लेना और सबके अर्थ लिख लेना, ठीक है, क्योंकि अर्थ भी ऐसे ही हैं जो एग्जाम में पूछे जाएंगे। ऐसा मत इंतजार करना कि मैम बताएंगी कि सिनोनिम मतलब, अ, समानार्थी शब्द की एक अलग से वीडियो लेके आएंगे, उसमें, उसमें तो पढ़ाएंगे, लेकिन ये वर्ड भी आपके यूजफुल रहेंगे, ठीक है। तो लिखते हुए चलना साथ साथ। तो आज की वीडियो के लिए बच्चों इतना ही, ठीक है। तब तक के लिए जिसने भी पुरानी वीडियोस नहीं देखी है वो देख लो जाके, और आज के लिए इतना ही था। Bye bye, good night, take care.